तो गाइज आज की ट्रेट न्यूस की बात करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि इसरों ने हमें एक और बड़े खुसकपरी दिये इसरों ने अपना एक सेटलाइट लाँज किया है जो मिलिटरी केम के लिए काम आयेगा इस लेटलाइट का नाम है कार्बो सेट 3 इसमें आपको एर श्ट्राइट और सर्जिकल श्ट्राइट जैसे काम में ये सेटलाइट हमें हेल्प करेगा तो आप बता सकते हैं कि आपको की इन्यूस किसे लगे जैसे का आप लोग जानता है शामी ने कुछ दिन पहले अपना एक बेंट लॉंच किया था मीड थी तो इसको देखते होगे इंफिनिक्स भी पीछह नहीं हटा इंफिनिक्स में अपना एक निया बैंड लेके आ गया है इन फिनिक्स बैंड 5 जी हां इसमें आपको हाट भीट motion sensor देखने को मिले गा और इसमें आपको color । डिस्प्ली देखने को मिले अर बता गया है कि इसको एक बार चार्च केने से य क्लिए में कमंट करेंगा तो गास एक और गर्मक्रम ख़बर आगे हैं नोकिया की तरफ से तो नोकिया ने अपना इक निया इसमार्ट टीवी लॉइश करने वाल आईपांस दिसम्बर को जी हाँ जब शौमी लॉइश कर रहा है सैंसंग लॉइश लॉइश कर दो नोकिया पर तो गाइस वीवो ने अपना एक और स्मार्टफोन लांच कर दिया है वीवो जर्ट फाइब इसमें आपको 675 का चिपसेट देखने को मिलेगा और तिरपल कैमरा का सेटप देखने को मिलेगा साथ ही इसमें वाटर ड्रॉप नौच भी देखने को मिलेगा और रहा होगा वह तुमें अपूसर का होगा इसमें आपको पांच दमदार बैटरी देखने को मिलेगी और अठावाट का ड्यूल इंजिन फास्ट चार्जिन सिस्टम भी देखने को मिलेगा और यह एंडर्ट पाइप चलने वाला है और यह तीन में लॉंच हो चुका है चार को चल्दी भारत में आपको देखने को मिलेगा तो अनों कर दिया ओर अंधे अपको से लंगंन को दोनों फोन में ही और इसके बैटरी के बाद कर जाए तो बीसर्टी प्रो में आपको चार्जार एक सब्सक्राइब देखने को मिलेगा और दोनों में ही आपको डूर पंचोल डिस्प्ले देखने को मिलेगा फ्रंट जो कैमरा है वो 32 माय पूसल प्लस आड़ माय पिक्सल कैम करते हैं तो आपका जल जा है और इसे ऺल्जा अगया है गया है यह अगर अगर आप किसी को कौल करते हैं तो आपका क्ल कौल वेटक्टिंग पर चल जाएगा और और वो जिसको कॉल लगा रहे हैं आप वो चाहे तो आपका कॉल उठा भी सकता है या काट सकता है यह फीचर्स पहले नहीं था अभी वाटसप ने इस फीचर्स को लेके आ गया है और यह फीचर बीटा वर्जन पर है तो कुछ दिन बाद आपको यह अपडेट देखने को मिल तो जैसे के बता चाहिए था रेड्मी के थर्टी लॉंच होने वाला लॉंच होने वाला तो जी हां चनवरी में यह स्मार्टफून इंडिया में दस्तक दे चुका होगा और इसकी स्पेसिफिकेशन्स और कुछ फोटो निकल का ही है मैं बताना चाहता हूं कि इसमें आपक आपको यह वाइचेट आपको वाइड एकल स्टक देखने को मिलेगा और दो दो में अपिसर का आपको इसमें मैक्रो के देखने को मिलेगा इसमें बताया जा रहा है चाहर चाहर फांस बनीच के साथ 27W की Fast Charging Support भी दी जाएगे और बता जा रहा है कि यह 5G सपोर्ट के साथ आने वाला है और इसमें Snapdragon का 730G वाला प्रोसेसर होने वाला है तो आपको यह स्मार्टफोन कैसा लगा हमें बता सकते हैं तो गाइस रेलमी अपना एकोष्पाटफोन लॉंच करने वाला है रियलमी X30 इसमें आपको ड्यूल पंचोल कैमरा देखने को मिलेगा वह भी लेफ साइड में जैसे कि आपको रेड्मी के 30 में देखने को मिला था राइट साइड में तो इन ही लगा कि हमें पता नहीं अपक लेश टीटेश